नमस्ते, wow creation चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि जैसे कि नवजात शिशु अगर हो जाता है किसी को, और बहुत सारी मम्मी ऐसी होती है जिनको पता नहीं होता है कि फीडिंग किस तरह से कराई जाए। फीडिंग के बारे में आज मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ कि बच्चे को आप शुरुआत में किस तरह से फीडिंग करवाए, कब तक आपको फीडिंग करवाना चाहिए और बच्चे के लिए किस तरह से फीडिंग करवाना सही होता है। तो आज इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे कि क्योंकि बहुत सारी महिलाएँ ऐसी होती है जिनको इस चीज के बारे में नॉलेज नहीं होता। वैसे तो आजकल सारा नॉलेज यूट्यूब के थ्रू या फिर आप गूगल से प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास कुछ ऐसी जानकारी है जो कि आपके कुछ काम आ सकती है। अगर आपको लगता है कि वीडियो कुछ यूजफुल है तो इसे शेयर करिए, अगर अच्छा लगता है तो इसे लाइक करिए और नए दर्शक है अगर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। एक बेल आइकन होता है उसे आप जरूर प्रेस करके रखिए ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो पोस्ट करती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आ सके। चलिए स्टार्ट करते हैं कि बच्चों को फीडिंग किस तरह कराई जाए, दूध पिलाने का कौन सा सही तरीका होता है और बच्चों को दूध कैसे पिलाना चाहिए। यहाँ पर जो भी नई मम्मी बनी है उनके लिए ये जानकारी बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाली है, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, इसे आप एंड तक जरूर देखें। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि जैसे ही बच्चा हो जाता है दूध उसी टाइम पे बनना शुरू नहीं होता, यानी कि दूध उस टाइम पे आना शुरू नहीं होता। लेकिन जैसे कि आपको पता है कि ऐसे समय पर दूध बनने में दो या तीन दिन लगते हैं। बच्चा होने के एक घंटे बाद ही आप बच्चे को फीडिंग कराना कोशिश करिए। जैसे क्या होएगा कि शुरुआत में ही क्या होता है कि स्तन में से येलो येलो कलर का कुछ द्रव्य निकलता है जो कि बच्चे के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होता है। अगर जो भी महिला इस चीज को अगर करती है, जैसे कि उस येलो वाले दूध को अगर दो या तीन बूंदी बनती है वो अगर वो पिला देती है तो बच्चे का इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा रहता है, बच्चा कभी बीमार नहीं होता, बच्चे को कभी गैस संबंधी कोई शिकायत नहीं होती। यानी कि आप उस तीन बूंदों से दो बूंदों से अपने बच्चों को पूरी तरह से सुरक्षित कर सकती है पूरे जीवन भर के लिए। तो बहुत सारी महिलाएं ऐसी होती है कि ये क्या है पीलापन, तो इसको बहुत सारी महिलाएं अवॉइड करती है। लेकिन आप ये बात ध्यान रखिए कि जो येलो कलर का शुरू शुरू में जो दूध निकलता है उसे दूध नहीं बोला जाता, एक तरह से आपके वो जो लिक्विड निकलेगा कुछ बूंदे, तो उसे आप जरूर बच्चे को पिलाइए जिससे कि बच्चे का मानसिक विकास अच्छा हो, जिससे उसका शारीरिक विकास अच्छा हो, बीमारियों से बचा रहे। तो जो भी आपका शुरुआती दो या तीन बूंद निकलता है आपको सबसे पहले वो फीडिंग करवाना है। जो भी नई मम्मा है उस बात को ध्यान रखिए और एक घंटे के भीतर ही अपने बच्चों को दो या तीन बूंद जो भी येलो कलर का दूध आता है उसे जरूर पिलाएं। दूसरी बात अब यहाँ पे ये करेंगे कि जो फीडिंग कराने का समय होता है वो आप नवजात से, जैसे कि हुआ है बच्चा तब से ही शुरू करेंगे और सिक्स मंथ तक उसे पिलाएंगे। उससे ज्यादा भी आप बच्चे को दूध पिला सकते हैं, जैसे कि आठ महीने हो गया, साल भर हो गया या डेढ़ साल हो गया।
लेकिन आजकल मम्मी के दूध कम बनता है और वो बहुत सारे मतलब दूसरी चीजें होती है, जैसे कि दूध बनाने का पाउडर आता है, उससे दूध बना के पिलाते हैं। तो इस तरह से बिल्कुल ना करें, आप कोशिश करिए कि छह महीने तक बच्चे को अपना ही दूध पिलाए, जिससे कि बच्चे का स्वास्थ्य अच्छा रहे। छह महीने तक बच्चे को ऊपर का कुछ भी नहीं देना रहता है, सिर्फ और स्तनपान ही कराना रहता है, जो कि बच्चे के स्वास्थ्य के लिए काफी अच्छा होता है। जिस भी महिला को दूध कम बनता है उसे ऐसे प्रोडक्ट खाने चाहिए जिससे कि दूध अच्छे से बनने लगे। तो आप इस चीज को ध्यान रखिए कि आपका खान पान आपको अच्छा रखना है, तभी जाकर छह मंथ तक आप दूध अच्छे से आपके बन पाएगा या उससे भी ज्यादा बन पाएगा। तो हमेशा जो भी स्तनपान कराए वो ये बात का ध्यान रखिए कि जीरो से लेकर छह महीने तक आपको आपके बच्चे को फीडिंग करवानी है, इसके अलावा और कुछ नहीं करवाना। सारी महिलाएं होती है जो दूध पिलाने का सही तरीका नहीं जानती। जैसे कि आप कई बार होता है कि महिलाएं क्या कर लेती है कि लेटे लेटे ही दूध पिला देती है। इसके पीछे जो रीजन है मैं आपको वो बताना चाहूंगी साफ तरीके से कि अगर आप बच्चे को सोते हुए दूध पिलाते हैं, क्योंकि उस समय पे क्या होता है कि माँ की नींद सबसे ज्यादा खराब होती है, उसमें चिड़चिड़ापन आने लगता है, वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है, उसको दर्द अलग से हो रहा होता है। तो बहुत सारी महिलाएं क्या करती है, सोते सोते ही दूध पिलाने की कोशिश करती है। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप सोते हुए लेटे हुए दूध पिलाते हैं तो दूध कहीं ना कहीं बच्चे के कान तक पहुंच जाता है, यानी कि बच्चे के कान के अंदर दूध बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। तो इसीलिए आप ये बात ध्यान रखिए कि अगर आप नई मम्मा बन रही है तो अपने बच्चे को दूध पिलाने का एक आप सही तरीका होना चाहिए कि आपको सही पोजीशन में बैठना है और उसी के बाद आपको दूध पिलाना है। अगर आप लेटे हुए दूध पिलाएगी तो आपका कभी नींद आ गई आपको या किसी कारणवश से बच्चे के मुंह से दूध निकल गया तो वो फिर क्या होता है, बच्चे के कान में चला जाता है, जो कि उसकी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। कान में जाने के बाद अगर बच्चे के कान में दूध चला जाता है तो कान पकने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि मम्मा को जो दूध है वो लेटे हुए नहीं पिलाना है। लेकिन बहुत सारी महिलाएं आज भी ऐसी है जो बहुत ही ज्यादा आलस्य करती है और इस कारण से बच्चे को लेटे हुए ही दूध पिलाती है। लेकिन कान में प्रॉब्लम होने का सबसे बड़ा कारण यही होता है। हमारे बड़े बुजुर्ग हमको बोलते हैं कि अगर आप दूध पिलाते हो तो बैठे होकर पिलाओ, लेटे लेटे बिल्कुल ना पिलाए। को बैठकर कैसे पिलाना है तो या तो आप किसी चेयर की सहायता ले सकती है या फिर अपनी जगह पर आप कुछ तकिया लगाकर अच्छी सी पोजीशन बना सकती है। उसके बाद आपको क्या करना है, बच्चे को इस तरह से लेना है और एक हाथ जो है बच्चे के गर्दन के नीचे रखना है, सिर के पास में बिल्कुल, और फिर बच्चे का जो ऊपरी हिस्सा है सिर वाला वो ऊपर रहना चाहिए और फिर आपको फीडिंग करवानी चाहिए। एक साथ में आपको क्या करना है, एक ही तरफ की फीडिंग नहीं करवानी है। जैसे आपको एक बार इधर का दूध पिलाना है, फिर एक बार इस तरफ का दूध पिलाना है, तो दोनों बैलेंस में रखना आपको जरूरी होता है। वरना कई बार क्या होता है कि बच्चा बहुत देर से दूध पीता है और एक ही स्तन से अगर आप दूध पिलाएगी तो बच्चों को उल्टी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए आप ध्यान रखिए कि अगर आप दूध पिलाती है तो पहले एक तरफ से दूध पिलाए, उसके बाद थोड़ा समय रुककर जब बच्चा दूसरी बार दूध की मांग करे तो उसे दूसरी तरफ से दूध पिलाए।
भी बच्चा दूध पी ले, उसके बाद आप बच्चों को थोड़ा सा ऊपर रखें और उसको इस तरह से पेट पर हाथ घुमाए और उसके यहाँ पर हाथ रखने से डकार बच्चे को आएगी। तो आपको डकार ज़रूर दिलाना है ताकि बच्चे के मुँह में दूध भरा हुआ ना रहे, बच्चे के दूध जो है वो पूरी तरह से पेट में उतर जाए। खास बात यह है कि जब बच्चा दूध पीता है तो कई बार बच्चा सिर्फ़ निपल निपल ही दूध मतलब पीने में काम में लेता है। लेकिन आपको ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि अगर आप बच्चे को दूध पिला रही है तो जो उसका ब्राउन एरिया होता है या पिंक एरिया होता है, उसे भी आप उसे उसके मुँह में जाने दीजिए, जिससे कि बच्चे अच्छे से दूध पी पाएगा, उसका पेट अच्छे से भर पाएगा। और आप कोशिश करिए कि उस जगह पे आप हाथ रख करके और फिर उंगली से प्रेस करके बच्चे को दूध पिलाए, यानी कि बच्चे के मुँह में वो खुद नहीं ले पाएगा, लेकिन आपको अपनी उंगलियों की सहायता से बच्चे को वो दूध पिलाना है। उसका निप्पल का एरिया जो है वो पूरा अंदर जाना चाहिए, तभी जाकर बच्चा अच्छे से दूध पी पाता है। और बच्चे को हमेशा दूध पिलाने के बाद बहुत सारी महिलाएँ ऐसी होती है कि जैसे स्तनपान कराने वाली महिला क्या होती है, कई बार सही पोजीशन में सोती नहीं है। जैसे कि कभी हाथ को ऊपर रख के सो रही है, कभी हाथ को इस तरह से लंबा करके सो रही है, तो ये चीज आप बिल्कुल भी ना करें। ऐसा सुनने में आता है कि अगर आप इस तरह से करती है तो आपके जो दूध होता है वो कहीं ना कहीं दूसरे एरिया में पहुँच जाता है। जैसे कि आपके स्तन से थोड़ा सा हाथ की तरफ आ गया या आपके काक की तरफ आ गया, तो ऐसे में फिर आपके जब दूध बच्चा पीना बंद करता है तो गठान बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अगर आप शुरुआती दौर में अगर आपको नया नया आपके मम्मी बनी है, आपको ये पता नहीं है, तो आपको ये बात जरूर ध्यान होनी चाहिए कि आप दूध पिलाने के बाद या दूध पिलाते समय या आपके जब तक आप दूध पिलाएगी बच्चों को तब तक अपने हाथों की पोजीशन को बिल्कुल सही रख करके सोए। आप कभी भी अपने हाथों को ऊपर नीचे ना रखकर सोए, क्योंकि फिर दूध जो होता है वो इधर उधर होने से गठान बन जाती है। तो ये भी जानकारी आपको होना जरूरी है। बच्चे को दूध पिलाने के लिए आपको ये चीजें ध्यान होनी जरूरी है कि आपको दूध किस तरह पिलाना चाहिए, किस तरह से आपको बच्चे को मुँह में उसको निप्पल को देना है, आपकी पोजीशन क्या होनी चाहिए, बच्चे को कितने कितने समय में दूध पिलाना है, या फिर आपको दोनों स्तन से दूध पिलाना है, या फिर आपको ये ध्यान रखना है कि लेटे हुए दूध नहीं पिलाना है। तो ये कोई छोटी छोटी सी जानकारी आज मेरे पास थी जो मैंने सोचा आप सबके साथ शेयर कर दूं। अगर जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.